Everyone welcome back to my channel WISDOM ACADEMY. So आप जैसे कि लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, थोड़ी देर पहले ही MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ का रिजल्ट आया है। इस बार दो वैकेंसीज थी, MTS और हवलदार दोनों की। तो आप लोग देख सकते हो कि कितने बच्चे जो हैं अपीयर हुए थे पेपर फर्स्ट के लिए, कितने बच्चों को आगे अपीयर किया जाएगा। सो MTS के लिए 4000 बच्चे EWS कैटेगरी से, SC के लिए 5000 बच्चे सिलेक्ट करें, ST के लिए 2000, ESM के लिए 1990। सो ये सारी स्क्रीन पर डेटा है, आप लोग देख सकते हो। तो जो टोटल है MTS के लिए 44,590 स्टूडेंट सिलेक्ट किए गए हैं और हवलदार पोस्ट के लिए 24,570। ठीक है, इसके साथ ही जो MTS और हवलदार की जो कट ऑफ है वो सब भी नीचे हमें दी हुई है, उसको भी हम देखते हैं। और अलग से जो जनरल अवेयरनेस के मार्क्स हैं वो अलग से इस बार हमें बताए गए हैं कि जनरल अवेयरनेस में एक पर्टिकुलर बच्चे के कितने मार्क्स हैं। ठीक है, और ये 28 बच-, जो 14 कैंडिडेट्स हैं उन बच्चों के रोल नंबर दिए गए हैं। इन ऐसा है कि ये एग्जामिनेशन में डबल बार आए थे, मीन्स डबल बार इन्होंने दिया था पेपर, तो इन बच्चों का कैंडिडेट्स का जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल कर दिया गया है, अ, पेपर इनका कैंसिल कर दिया गया है, मीन्स इनका कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, और ये जो 34 जो कैंडिडेट्स थे इनका एग्जामिनेशन में डिब्रेडेड कैंडिडेट्स का है, मतलब इनको भी कैंडिडेट्स 34 कैंडिडेट्स को आगे नहीं कराया जा रहा है। ठीक है, इसके बाद ये मार्क्स वगैरह सारी दी हुई है, ये देख सकते हो आप लोग। ये जो MTS की कट ऑफ है चंडीगढ़ से स्टार्ट करी हुई है, तो EWS, SC, ST, OH, और ये जो कट ऑफ है 87 गई हुई है। पार्ट 4 के मार्क्स 16 है, अलग से जो हमें चाहिए क्वालिफाइंग करने के लिए, क्योंकि एक पर्टिकुलर पार्ट 4 को क्वालिफाइंग करना कंपलसरी था, उसकी कट ऑफ भी अलग से दिखाई गई है। तो आप लोग देख सकते हो कि अब तक जो ये जो कट ऑफ है अब तक की सबसे ज़्यादा है, और इसका रीज़न यही है कि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा थी, बट एग्ज़ाम जो था इस बार बहुत आसान आया था। जिस बच्चों ने भी एग्ज़ाम दिया था तो ये एग्ज़ाम इस बार बहुत ही ज़्यादा आसान था। MTS का लेवल इतना ज़्यादा इजी होता नहीं है। और आप लोग ये देख सकते हो कि, अ, पूरी स्टेट वाइज, मतलब हर पूरी इंडिया में स्टेट वाइज चंडीगढ़, पंजाब, दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, ये, अ, अंडमान निकोबार, उड़ीसा, सबकी जो कट ऑफ है ये उसके अकॉर्डिंग ये देखिए अलग-अलग सबकी दी हुई है। और ये तो आपको ही पता होगा कि आपने किस, अ, रीज़न से भरा हुआ है आपका फॉर्म। सो ये जो कट ऑफ है अलग-अलग है, बट कट ऑफ जो है वो बहुत हाई है इस बार। बाकी ऑल द बेस्ट जिन भी बच्चों का सिलेक्शन हो गया है पा-, पेपर सेकंड के लिए, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और आप अपने मार्क्स प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ कि किसके कितने मार्क्स हैं।